दोस्तों, ब्रह्मांड क्या है? ब्रह्मांड कहां से आया? समय समय पर ऐसे सवालों पर से वैज्ञानिक पर्दा उठाते रहते हैं। ब्रह्मांड के बारे में बहुत सी बातें ऐसी है जो अभी तक वैज्ञानिक नहीं जानते हैं और यह बातें ब्रह्मांड के बारे में वैज्ञानिकों को बहुत परेशान करती आ रही हैं। परंतु वैज्ञानिकों ने काफी हद तक ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त कर ली है और आगे भी करते जा रहे हैं। आज विज्ञान की टेक्निक इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है कि आज वैज्ञानिक Parallel Universe को मानते हैं, time dilation को मानते हैं, मल्टी डिमेंशंस को मानते हैं और वैज्ञानिक ये भी मानते हैं कि स्ट्रिंग थियरी के अनुसार ब्रह्मांड में ग्यारह डिमेंशंस हैं। वैज्ञानिकों का कहना है कि ब्रह्मांड में हर जगह समय अलग-अलग होता है। इन सभी की खोज वैज्ञानिकों ने पिछले कुछ सालों के अंदर की है। दोस्तों, जितना पुराना हमारा सनातन धर्म है उतना ही आधुनिक इसका विज्ञान है। हमारे हिंदू धर्म में ब्रह्मांड के बारे में यह बातें पहले ही बताई जा चुकी है, जो आज विज्ञान ने खोज निकाली है और उन्हें मानता है। परंतु लोग ग्रंथों में बताई गई बातों को सिर्फ कहानी या मिथ मानते हैं। लेकिन सच बात तो यह है कि हमारे प्राचीन ग्रंथों में बताई गई बातों के अंदर ब्रह्मांड के अनेक रहस्य छुपे हुए हैं, जो रहस्य आज विज्ञान ने खोज निकाले हैं। उन रहस्यों को हमारे हिंदू धर्म में पहले ही सुलझा लिया गया है। पिछले कुछ वर्षों से स्ट्रिंग्स थ्योरी बहुत ही विख्यात हो चुकी है। यह थ्योरी ग्यारह डायमेंशंस को बताती है। दोस्तों, आपको बता दें कि सनातन धर्म में चौंसठ डिमेंशंस का जिक्र किया गया है। डिमेंशंस की बात आज विज्ञान के लिए भले ही नई है, परंतु हमारे हिंदू धर्म में इसका जिक्र हजारों वर्षों पहले ही किया जा चुका है। मित्रों, विज्ञान के कुछ ऐसे रहस्य हैं जो हमारे सनातन धर्म से मेल खाते हैं। मित्रों, मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसी कहानियां बताने वाला हूं जिन्हें सुनने के बाद आपको अपनी संस्कृति पर गर्व होगा। दोस्तों, क्या आपको पता है कि Parallel Universe की थ्योरी सबसे पहले कब दी गई थी? पहली बार साल उन्नीस सौ चौवन में ह्यू एवरेट नाम के एक व्यक्ति ने पैरेलल डिमेंशन की थियोरी दी थी। उन्होंने बताया कि हमारी दुनिया जैसी एक और दुनिया है जो हमारे साथ ही एग्जिस्ट करती है। मित्रों, विज्ञान में इस थियोरी को आए हुए अभी सौ साल भी नहीं हुए हैं, परंतु मैं आपको बता दूं कि इस थ्योरी को हजारों सालों पहले ही हमारे हिंदू धर्म में बताया जा चुका है। मित्रों, हम सभी जानते हैं कि जब रामायण में रावण और श्री राम का युद्ध हुआ था, उस वक्त रावण की मृत्यु हो जाती है और रावण की मृत्यु के बाद श्री राम जी कई सालों तक राज करते हैं। उस वक्त रावण की मृत्यु करने के लिए श्री विष्णु जी ने श्री राम का जन्म लिया था और जब उन्होंने श्री राम के रूप में रावण का वध करके अपना कार्य पूरा कर लिया, उसके बाद अब उन्हें वैकुंठ की तरफ जाना था और उन्हें यह बात भी पता थी कि उनके सबसे बड़े भक्त हनुमान जी उन्हें धरती से जाने नहीं देंगे। हनुमान जी श्री राम को वापस लाने के लिए यमराज से भी लड़ सकते थे, परंतु उन्हें पता नहीं था कि ब्रह्मांड बहुत बड़ा है और हनुमान जी ब्रह्मांड के सामने एक अंश के समान है।
श्री राम ने ब्रह्मांड के चक्र को समझाने के लिए एक माया की रचना की। उन्होंने जमीन में एक दरार बनाई और अपनी अंगूठी को दरार में गिरा दिया। उसके बाद हनुमान जी को वो अंगूठी वापस लाने के लिए कहा। तो हनुमान जी ने अपना आकार छोटा किया और उस दरार के अंदर चले गए और उस दरार में वो बहुत ज्यादा नीचे गहराई में चले गए। उस दरार में बहुत ज्यादा नीचे आने के बाद हनुमान जी को नागलोक के देवता वासुकी जी मिले। हनुमान जी ने वासुकी जी को देखने के बाद कहा, मेरे श्री राम जी की अंगूठी यहां पर गिरी है क्या? आपने देखी है? तब वासुकी जी ने पूछा कि आप कौन से वाले श्री राम के बारे में बात कर रहे हो? यह सुनने के बाद हनुमान जी काफी अचंभित हो गए। उसके बाद वासुकी जी ने एक पहाड़ की ओर इशारा करते हुए हनुमान जी को बताया कि आपको उस पहाड़ के पास आपके श्री राम जी की अंगूठी मिल जाएगी। तो हनुमान जी वहां पर खुश होकर चले गए, परंतु हनुमान जी वहां पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वहां पर सभी अंगूठियां श्री राम की अंगूठी के जैसी ही थी। यह देखने के बाद हनुमान जी सोचने लगे कि श्री राम की तो एक ही अंगूठी यहां गिरी थी, परंतु यहां पर अंगूठियों का पहाड़ कैसे आ गया? उसके बाद हनुमान जी ने वासुकी जी से पूछा, इन सब अंगूठियों में से श्री राम जी की अंगूठी कौन सी है? उसके बाद वासुकी जी ने हनुमान जी को बताया कि हर त्रेता युग में श्री राम जमीन पर एक दरार बना के यहां पर अंगूठी गिरा देते हैं और श्री राम ऐसा इसलिए करते हैं ताकि आपको ज्ञात हो सके कि श्री राम अन्य दुनियाओं में भी ऐसी ही लीला रच रहे हैं। दोस्तों, इस कहानी से स्पष्ट हो जाता है कि हजारों साल पहले ही पैरेलल वर्ल्ड के बारे में हमारे ग्रंथों में बता दिया गया है, जिसकी कुछ ही बरसों पहले खोज की गई है। मित्रों, दूसरी दुनिया के बारे में सिर्फ श्री राम की कहानी से ही पता नहीं चलता, बल्कि भगवान shri krishna ने भी ऐसी ही एक लीला रची, जिसके माध्यम से हमें पता चलता है कि एक अन्य दूसरी दुनिया भी मौजूद है। एक बार भगवान ब्रह्मा जी shri krishna से मिलने द्वारका आते हैं। जब ब्रह्मा जी shri krishna से मिलने पहुंचते हैं तो वहां पर उन्हें दो द्वारपाल दिखाई देते हैं और वह कहते हैं कि मैं shri krishna जी से मिलना चाहता हूं। तब द्वारपाल अंदर जाते हैं और shri krishna को बताते हैं कि ब्रह्मा जी आपसे मिलने आए हैं। ये सुनने के बाद shri krishna बोलते हैं कि कौन से वाले ब्रह्मदेव आए हैं। उसके बाद द्वारपाल ब्रह्मा जी के पास जाता है और वह कहता है कि आप कौन से वाले ब्रह्मा जी हैं। यह सुनने के बाद ब्रह्मा जी आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि आखिर यह सवाल मुझसे पूछा कैसे जा सकता है। उसके बाद ब्रह्मा जी कहते हैं कि मैं चार सिर वाला ब्रह्मा हूं जिसने ब्रह्मांड की रचना की है। उसके बाद यह बात द्वारपाल shri krishna को बताते हैं। तब shri krishna कहते हैं कि ठीक है, उन्हें अंदर आने दो। ब्रह्मा जी अंदर आते ही shri krishna से यह पूछते हैं कि आपने द्वारपाल से ऐसा क्यों कहा कि आप कौन से वाले ब्रह्मा हैं? क्या मेरे अलावा यहां कोई और भी ब्रह्मा है?
तब shri krishna भगवान ब्रह्मा जी को बताते हैं, इस ब्रह्मांड जैसे और भी अनेक ब्रह्मांड है और उन सब ब्रह्मांड में अलग अलग ब्रह्मा है और मैं उन सभी की देखभाल करता हूं। उसके बाद shri krishna ने ब्रह्मा जी को एक दिव्य दृष्टि दिखाई, जिसमें उन्हीं के जैसे अनेक संख्या में चार सिर वाले ब्रह्मा थे। मित्रों, यह कहानी भी Parallel Universe को प्रदर्शित करती है। मित्रों, एक और भी वैज्ञानिक तथ्य है जिसे हमारे हिंदू शास्त्रों में एक कहानी के माध्यम से बताया गया है। इस कंसेप्ट का नाम है time dilation. Time dilation एक बहुत ही इंटरेस्टिंग थ्योरी है। इस time dilation के कंसेप्ट को एक इंटरस्टेलर नाम की मूवी में बहुत अच्छे से समझाया गया है। इस मूवी के अंदर कुछ वैज्ञानिक स्पेसशिप में बैठकर धरती से बाहर ब्रह्मांड में जाते हैं ताकि वह एक ऐसी दुनिया की खोज कर सके जहां इंसान अपना जीवन बिता सके। प्लैनेट की खोज करते करते वह लोग एक ब्लैक होल के पास मौजूद मिलर नाम के प्लैनेट पर पहुंचते हैं। उन्हें जानकारी मिली थी कि इस प्लैनेट पर धरती की तरह इंसानों के रहने के लिए वातावरण हो सकता है, परंतु समस्या ये थी कि इस प्लैनेट पर बिताया गया एक घंटा पृथ्वी पर बिताया गए सात सालों के बराबर था। इसका कारण ये था कि ये प्लैनेट ब्लैक होल के बहुत ज्यादा पास था, जिसकी वजह से ब्लैक होल की ग्रेविटी उस प्लैनेट को प्रभावित कर रही थी। उसके बाद जब वो प्लैनेट से बाहर निकलते हैं तब उन्हें पता चलता है कि सिर्फ उस प्लैनेट पर उन्हें दो घंटे हुए थे, परंतु पृथ्वी पर तेईस साल बीत चुके थे। मित्रों, विज्ञान के अनुसार ग्रेविटी समय को प्रभावित करती है। जहां पर ग्रेविटी सबसे ज्यादा होती है वहां पर समय बहुत ज्यादा धीमे चलता है, परंतु जिस जगह पर ग्रेविटी बहुत ज्यादा कम होती है वहां पर समय की रफ्तार बहुत ज्यादा होती है। विज्ञान के अनुसार ब्रह्मांड में हर जगह पर समय की रफ्तार अलग अलग है। कहीं पर समय धीमी गति से चलता है तो कहीं पर समय तेज गति से चलता है। और हिंदू पुराणों की बात माने तो एक कहानी है जो time dilation की ओर संकेत करती है। सत्ययुग की बात है। सत्ययुग में एक महान राजा हुआ करते थे, उनका नाम था काकुदमी। राजा काकुदमी बहुत ही ताकतवर राजा माने जाते थे। उन्हें अपनी बेटी रेवती से बहुत ज्यादा लगाव था। जब राजा काकुदमी की बेटी की शादी की उम्र हो गई तो राजा काफी परेशान हो गए थे। राजा को लगता था कि उसकी पुत्री के लिए एक अच्छा पति नहीं मिल पाएगा, इसलिए वह राजा अपनी पुत्री के साथ ब्रह्मा जी के पास जाते हैं। ब्रह्मा जी ये बात सुनकर जोर जोर से हंसने लगते हैं और कहते हैं कि जितना समय आपने ब्रह्मलोक पर बिताया है उतने में तो धरती पर कई युग बीत चुके हैं और अब धरती पर आपका कोई भी संबंध ही नहीं है। रेवती और राजा काकुदमी ब्रह्मा जी की इस बात को नहीं समझ पाए। तब ब्रह्मा जी ने बताया कि ब्रह्मांड के अलग अलग स्थानों पर समय अलग अलग चलता है। जब तक रेवती और राजा काकुदमी ब्रह्मलोक पर थे तब तक तो 27 चतुर्युग धरती पर खत्म हो चुके थे। 27 चतुर्युग का मतलब है 113 मिलियन साल।
उसके बाद ब्रह्मा जी राजा को कहते हैं, आप जल्दी से धरती पर जाइए और रेवती की शादी shri krishna के भाई बलराम से करा दीजिए, वरना ये समय भी बीत जाएगा। मित्रों, ये कहानी time dilation के कॉन्सेप्ट को बताती है, जिसके बारे में पहली बार अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दुनिया को बताया था। मित्रों, हमें उम्मीद है कि आपको भी हिंदू धर्म पर गर्व होगा, क्योंकि जिन चीजों की खोज आज विज्ञान ने कुछ ही सालों पहले की है, उनकी बातें हिंदू शास्त्रों में कई हजारों सालों पहले ही बताई जा चुकी है। दोस्तों, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को Like करें और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी videos प्राप्त हो सके। तो चलिए हम मिलते हैं आपको किसी ऐसी ही और वीडियो में।